हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो CORPORATE ACCOUNT सेमेस्टर 4 के लिए है। इनका एग्ज़ाम 27 sol वाले स्टूडेंट के लिए स्पेशली 27 को आपका एग्ज़ाम है। तो बच्चे कंफ्यूज रहे हैं कि सर क्या टॉपिक्स पढ़ें, तो आज हम डिस्कस करेंगे कि हर एक चैप्टर में से क्या टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो आपको कर लेना चाहिए, ठीक है ना। और ये मैं जो बोलूँगा सारी बातें, ये एज पर जो अभी एग्ज़ाम हुआ था उसके अकॉर्डिंगली बताऊंगा मैं कि क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हो सकती है, और हर एक चैप्टर को मैं लिखूंगा। सबसे पहले मैं बात करता हूं सर आपका शेयर कैपिटल। थोड़ी वीडियो लंबी होगी लेकिन उसके हिसाब से आप 3 दिन में प्लान कर पाओगे, ठीक है। Share capital, sir share capital में से आपको जो करना चाहिए वो सिर्फ आपको जो फाइनल क्वेश्चन होता है, यानी शेयर फोर फीचर वाले, जिसे आप प्रोराटा के नाम से जानते हो, ये करना है। नंबर दूसरा चैप्टर आपका आ जाता है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। आपको वो वाले क्वेश्चन करने हैं जिसके अंदर बैलेंस शीट गिवन होता है और आपका जिसके अंदर इंक्लूड हो जाता है सर बोनस भी, और साथ के साथ कई बार इंक्लूड हो जाता है बाय बैक भी। तो इस टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे। मैंने स्टार मार्क तो किया हुआ है, उसके अंदर भी करवाया हुआ है। तो इस टाइप के क्वेश्चन, ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना। नंबर 3, अगर बोनस बाय बैक यहाँ कर लिया तो यहाँ करने की जरूरत नहीं है। डिबेंचर की बात करें, और डिबेंचर में दो है आपका, इशू ऑफ डिबेंचर भी और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर भी। सर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में से जो है आप क्वेश्चंस कर सकते हो सिंकिंग फंड वाला, क्योंकि इस बार रेगुलर में भी आया था तो आपके भी आने के पूरे पूरे चांसेस बनते हैं। सिंकिंग फंड वाला क्वेश्चन कर सकते हो आप। और सेकंड वन, इसके साथ साथ सिंकिंग फंड वाले की बात करें तो हम और कौन सा टाइप कर सकते हो इसके अंदर, डिबेंचर में इशू में आप, आप कोलेटरल सिक्योरिटी और टर्म्स वाले जो पार्ट कराए थे। और हाँ, हमेशा याद रखना जो डिबेंचर होगा ना वो फर्स्ट क्वेश्चन के चॉइस में मैक्सिमम चांसेस बनता है देखने को मिले। तो यानी जो बच्चे फर्स्ट यूनिट की हम बात करें तो जो बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हैं तो वो मैं कहूँगा ये दोनों यूनिट या तो पक्का स्ट्रांग कर लो या ये वाला पार्ट पक्का स्ट्रांग कर लो, ताकि आप पहला क्वेश्चन पूरा अटेम्प्ट कर पाओ। इनसे आपके एक फर्स्ट क्वेश्चन तैयार हो जाता है। चलिए, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 1 आपके पेपर का। इस तरीके से टॉपिक डिजाइन होगा। सर अब क्वेश्चन नंबर 2 जो डिजाइन होगा वो आएगा फाइनल अकाउंट से।
सर फाइनल अकाउंट से देखा जाए तो एक फुल जो क्वेश्चन होता है ना, फुल जिसके अंदर profit and loss, balance sheet सब कुछ होता है, वो करना है। दूसरा सिर्फ रिजर्व एंड सरप्लस के नोट और एक पी एंड एल, यानी आप फुल कर लोगे तो सभी आ जाएगा। तो इसमें से बड़ा क्वेश्चन आएगा और पंद्रह नंबर का आएगा और, और में इसके भी यही रहेगा सेम। तो ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आप एक का एक स्कोर हो गया, पंद्रह नंबर का ये स्कोर हो गया। ठीक है, अभी क्वेश्चन वाइज बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पेपर का थ्री, सर ये आएगा आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट। सर इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्या है, सारा एडजस्टमेंट करना है और इसके अंदर तीनों एक्टिविटी, ऑपरेटिंग एक्टिविटी, आपका इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, इसमें बताने वाली कोई चीज नहीं है, और फाइनेंसिंग एक्टिविटी, तो ये आपको कंप्लीट करना है। सर ये कितने नंबर का आएगा, ये दस नंबर का आ सकता है आपका, टेन मार्क्स का। बहुत बच्चों का कहना है कि सर रेगुलर का पेपर, रेगुलर का पेपर, आप पूरा प्रैक्टिस करिए। रेगुलर का पेपर आप इसलिए मांग रहे हैं कि आपने जो आंसर किए हैं वो पता चल जाए, तो उसका अभी कल एक एग्जाम है, कल के बाद आपका डेफिनेटली हो जाएगा। ठीक है, चलिए सर आगे आ जाते हैं क्वेश्चन थ्री के बाद, इसके ऑप्शन में भी आपका यही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार, ये बनेगा आपका एमलगमेशन में से, और ये चांसेस मुझे लगता है कि पंद्रह नंबर का भी हो सकता है एमलगमेशन में से और रिकंस्ट्रक्शन में से। सर इन दोनों में से क्या करना चाहिए, क्या छोड़ना चाहिए, बहुत बच्चों का क्वेश्चन पूछना होता है, तो मैं कहूंगा रिकंस्ट्रक्शन कर लीजिए, बहुत आसान है, जल्दी हो जाएगा। रिकंस्ट्रक्शन आसान है और जल्दी हो जाएगा, लेकिन करने का मतलब इनके जो एडजस्टमेंट है ना वो बड़े अच्छे से पढ़ के और समझ के करिए, क्योंकि इसका एडजस्टमेंट आसान तो होता है लेकिन घुमाया बहुत जाता है उसके अंदर, मतलब कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर दिया जाता है। और सर एमेलगमेशन के अंदर आप पीसी निकालना सीख लें और books of seller, books of seller and buyer, ये पूरा ही चैप्टर हो जाता है। सर दोनों में बिल्कुल डेफिनेटली दोनों में आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, तो जो बच्चे दोनों चैप्टर कर चुके हैं मैं सजेस्ट करूंगा पूरा दोनों करिए अच्छे से। जिन बच्चों ने अभी पढ़ाई स्टार्ट नहीं करा तो सर आप सिर्फ ये कर लीजिए, इनफ है। मैं दोनों के एस्पेक्ट से बताऊंगा किसको क्या करना चाहिए। जो क्वेश्चन नंबर फाइव बनेगा ऑलवेज बनेगा होल्डिंग में से, और जितना होल्डिंग के अंदर आपको करवाया हुआ है वही करिए पंद्रह नंबर का। इसके अंदर आपका था, इसमें भी टॉपिक अगर मैं बताऊं तो अनरियलाइज लॉस या फिर आपका अनरियलाइज प्रॉफिट या फिर loss by fire, abnormal loss, इस टाइप के टॉपिक्स बन के आएंगे इसमें से, ठीक है ना।
अब सर यहाँ पे दो किस्म के बच्चे हैं, क्योंकि मैं चाहता हूँ एक ही वीडियो में सबका ही काम बन जाए। अब जो बच्चे, पहले मैं उनकी बात करूंगा जो बच्चे डरे हुए हैं और कुछ भी नहीं पढ़ा और सोच रहे हैं कुछ इतना टॉपिक्स कर लें कि हम पास हो जाएं, तो उन बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा। अब जिन्होंने ट्वेल्थ में बड़ी अच्छे से पढ़ाई करी है तो वो तो पहले ये दोनों कर ले, जिन्होंने ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ाई करी है तो नंबर वन पे ये करे, ठीक है, दोनों चैप्टर, क्योंकि शेयर कैपिटल अगर अच्छे से पढ़ाई करी है आपने तो शेयर कैपिटल आपके लिए कोई बिग डील नहीं होने वाली है, और ये फिर लगे हाथ बड़ी इजीली हो जाएगा। क्लियर सर? अब जिन बच्चों ने ट्वेल्थ की पढ़ाई अच्छे से नहीं करी हुई और कुछ नहीं भी आ रहा उसको, तो मैं सजेस्ट करूंगा भैया आपके पास तो एक ऑप्शन बचता है कि ये चैप्टर कंप्लीट करें आप पहले नंबर पे, ठीक है। और जिन्होंने पूरी रिवीजन भी कर ली और अच्छे से पढ़ाई करी वो सीक्वेंस से उठा के फटाफट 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 खत्म करें। जिन्होंने पूरी पढ़ाई करी वो तो एक दिन क्या, ये आधे दिन में ये सारे चैप्टर रिवाइज कर सकता है। मैं रिवाइज की बात कर रहा हूं, यानी आपने कॉन्सेप्ट मेमोरी रिकॉल की बात कर रहा हूं। चलिए, जिसने ट्वेल्थ में स्ट्रांग है नहीं स्ट्रांग, ठीक है। अब सर दूसरे नंबर पे क्या करना चाहिए? दूसरे नंबर पे ट्वेल्थ स्ट्रांग है तब भी ये करें। और क्या करना चाहिए सर? और आप इसके बाद आप चैप्टर उठाएं रिकंस्ट्रक्शन, बड़ा आसान चैप्टर है, एक दिन में हो सकता है, चाहे नया बच्चा हो चाहे पुराना बच्चा हो। इसके बाद आप उठाएं सीधा फाइनल अकाउंट नंबर थर्ड पे। तो भाई जो बच्चे पास होना चाहते हैं उनको यही टॉपिक मैं सजेस्ट करूंगा कि दो चैप्टर ये, एक चैप्टर ये, एक चैप्टर ये और एक चैप्टर ये। बाकी के चैप्टर्स आप छोड़ दें तब भी आप पास हो सकते हैं, क्योंकि 15 मार्क्स, 15 30 और आपका लगभग लगभग 50 से 60 का अटेम्प्ट हो जाएगा। मैं पासिंग स्कोर की बात कर रहा हूं, लेकिन जिसने पूरा रिवाइज कर रखा है वो पूरा पेपर करे, क्योंकि एमलगमेशन और रिकंस्ट्रक्शन में कई बार उल्टा क्वेश्चन आ सकता है, तो इस हिसाब से ठीक है ना, ये पूरा का पूरा हमारा है। एक पॉइंट रह गया इसॉप। इसॉप के बेसिक एंट्री आप कवर कर लें, क्योंकि इसके अंदर इसॉप भी पूछा जा सकता है। सर तीन दिन को कैसे यूटिलाइज करें? देखिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि मैनेजमेंट अकाउंट के साथ कर रहे होंगे और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि CORPORATE ACCOUNT का है, तो मैं दोनों को बोल देता हूं। जिनका मैनेजमेंट अकाउंट और CORPORATE ACCOUNT सेमेस्टर छः वालों के ईआर है, तो वो क्या कर सकते हैं, पार्ट वाइज टाइम को बांट लें। बाकी मैं आपको जो बच्चे सेमेस्टर चार वाले हैं वो पूरे दिन कम से कम चार घंटे आप क्लासेस, अगर नहीं लिया अभी तक कुछ भी नहीं किया, चार घंटे क्लासेस लगाइए, वीडियो देखिए, और उसके बाद बाकी के तीन घंटे जो आपने क्लासेस ली हैं उस क्लासेस को प्रैक्टिस करिए, तब पेपर आपका अच्छा जाएगा। टेन ईयर के लगभग ऑलमोस्ट क्वेश्चन कराए हुए हैं, आपके वीडियोस में भी मिल जाएगा। और एक मैं बड़ी बात बोलना बोल रहा हूं कि मैं एक, जैसे कि कुछ बच्चे बोलते हैं सर वन शॉट वीडियो, तो बेसिकली वन शॉट वीडियो मैं डाल तो रहा हूं, बच्चे देख भी रहे हैं, रिस्पॉन्स भी आ रहा है। मैंने सोचा कि एक क्यों ना पूरे सिलेबस का एक वीडियो बना दिया जाए जिसमें बच्चे को आज नहीं कल हेल्प मिल जाए, जो भी मिले। तो मैं उन बच्चों से बोलूँगा कि आप जब कभी भी ये पूरे सिलेबस का वीडियो देखेंगे तो उसके हिसाब से पूरे सिलेबस का मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ, जो कि मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और अभी भी मैं क्लास अभी ले रहा हूँ, रात के अभी बज गए नौ के आसपास बज गए, आठ नौ जो भी बज रहे हैं, तो उसके हिसाब से पचास घंटे की क्लास सर, पचास घंटे में पूरा सिलेबस कंप्लीट करने का, पचास घंटे में पूरा सिलेबस। तो बेसिकली ये वाली वीडियो मैं यूट्यूब पे डाल दूंगा, बाकी जो बच्चे एप्लीकेशन पे पेड हैं वो इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आपके एक बहुत सिस्टमेटिक तरीके से बनाया हुआ है, आपको स्टार वाले वीडियो सिर्फ करने हैं, पूरे पूरे वीडियो नहीं करने, और जो मैंने प्लान बताया वो, और यूट्यूब वाले बच्चे भी इसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो बड़ी सिंपल सी चीज़ थी, आप लोगों के एग्जाम आ रहे हैं तो उसी के हिसाब से आप प्रिपरेशन करिए। तो बस उम्मीद आपको थोड़ी बहुत मदद मिलेगी। मैनेजमेंट वाले दोनों को हाफ हाफ डे में लेके चलें। तो thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो कल तक ये जो मैं बोल रहा हूँ कि पचास घंटे की क्लासेस है वो होपफुली मैं कल तक उसको पूरा अपलोड कर दूँ, क्योंकि करीब डेढ़ सौ जी बी का बन चुका है वो फाइल, और डेढ़ सौ जी बी का मतलब अपलोड होने में इंटरनेट की भी स्पीड चाहिए। तो मैं सवेरे सवेरे लगाऊंगा तो रात के आठ नौ बजे तक हो जाएगा। काफ़ी बच्चों की शिकायत भी है, सर आप जल्दी जल्दी वीडियो नहीं डाल रहे। मेरी पूरी कोशिश है, देखो आप एप्लीकेशन पे देखोगे तो मेरी पूरी कोशिश है, सारी वीडियोस आ रही हैं, आप चैनल पे बने रहिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, सारी चीज़ें चैनल पे अवेलेबल धीरे धीरे हो रहा है। लाइव क्लास के अंदर ऑलरेडी सारी चीज़ें सिस्टमेटिक हो चुकी है, तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाइम वेस्ट नहीं करना है आपको, ध्यान रखिएगा।